तो hello everyone and welcome to my channel WHEELZ. तो वीडियो का टाइटल देख के आप लोगों को पता चल ही चुका होगा कि आज हम लोग किस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये है आप लोगों का Yamaha Tenere seven hundred world red, जिसे कि रिसेंटली ही यामाहा ने अनवील किया है। सेवनटीन ऑफ फरवरी को इस गाड़ी को अनवील किया गया है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इस गाड़ी के बारे में कंप्लीट डिटेल ही बात करेंगे। इसके हर एक चेंजेस, हर एक मॉडिफिकेशन, सारी सारी इसके इंजन स्पेसिफिकेशन, इसके डिटेल्स वगैरह सब कुछ के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा। इसलिए इस गाड़ी के बारे में सबको जानने के लिए आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को पूरी तरह देखिए एंड एंड तक देखिए। गाड़ी का रिव्यू शुरू करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं एंड पहली बार के लिए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसे अमेजिंग वीडियोस आप लोग आगे भी हमारे चैनल पे देख सकें। तो चलिए मैं सबसे पहले बता दूं, यामाहा जो है एक जापान का ब्रांड है, ग्लोबली काफ़ी ज़्यादा फेमस एंड रिकॉग्नाइज ब्रांड है। इंटरनेशनल मार्केट में हर साल इसकी बहुत सारी गाड़ियाँ सेल होती है एंड इंडिया में भी इसके बहुत सारी गाड़ियाँ जो है वो सेल हो रही है। एंड दोस्तों इंडिया में इसके काफ़ी सारी गाड़ियाँ जो है जैसे कि Yamaha R one five, Yamaha R one sports bike and साथ ही साथ स्कूटीज़ की बात करें Yamaha Fascino, Yamaha Fazer bike, ये सभी बाइक्स जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस बाइक है एंड काफ़ी ज़्यादा सेल होती है। ये जो आप लोगों का Yamaha Tenere seven hundred world red है, ये आप लोगों का एक fully hardcore off roader bike है, आप लोग कह सकते हैं। इस गाड़ी को पहले से, इस गाड़ी को पहले से भी ज़्यादा ऑफ, ऑफ रोडर बनाया गया है इस बार। इस गाड़ी को का जो प्रोटोटाइप वर्जन है हमने पिछले साल देखा था लास्ट ईयर एंड इसके में, इसमें आप लोगों को जो प्रीवियस वर्जन है इसका स्टैंडर्ड वर्जन, उससे कुछ अपडेट आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यामाहा टेनरे सेवन हंड्रेड के वर्ल्ड रेड में आप लोगों को dual sided mounted fuel tank मिलेगा, जो कि दोनों कंबाइन करके आप लोगों को जो कैपेसिटी प्रोवाइड करता है अराउंड 23 लीटर का फ्यूल टैंक की कैपेसिटी प्रोवाइड करता है। एंड कंपनी क्लेम करती है इसके साथ ये जो डिस्टेंस कवर कर सकेगी अराउंड 500 किलोमीटर, वेराज जो इसकी स्टैंडर्ड मॉडल अवेलेबल रहता है उसमें आप लोगों को 16 लीटर का मिलेगा, इसमें आप लोगों को 23 लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा। वो 16 लीटर के साथ आप लोगों का 350 किलोमीटर कंपनी क्लेम करती है डिस्टेंस जाएगा एंड ये आप लोगों का 23 लीटर के साथ 500 किलोमीटर डिस्टेंस कंपनी क्लेम करती है। इस डुअल टैंक डिज़ाइन की वजह से गाड़ी की स्टेबिलिटी जो है वो इम्प्रूव कर दी करी गई है। गाड़ी की ओवरऑल एजिलिटी भी इम्प्रूव हुई है एंड साथ ही साथ इसके मास को भी सेंट्रलाइज किया गया है। एंड इसमें जो गाड़ी का वेट है वो आप लोगों का पहले से 16 केजी बढ़ गया है। इसमें आप लोगों को 5 इंच के colour T F T T display मिलेगा, जिसमें आप लोगों को मोबाइल कनेक्टिविटी भी फीचर प्रोवाइड किया गया है। हालांकि जो पहले का स्टैंडर्ड वर्जन था उसमें आप लोगों को एल सी डी डिस्प्ले मिलता था।
हालाँकि इसमें अभी भी आप लोगों को नेविगेशन फ़ंक्शन नहीं मिलता है। इस गाड़ी में आप लोगों को the all new K Y B upside down front forks मिलेगा सस्पेंशन सिस्टम, जो कि आप लोगों का 230 थर्टी mm का होगा, जो कि काफ़ी अच्छी राइडिंग कंडीशन प्रोवाइड करेगा। रियर में आप लोगों को monoshock with 220 mm travel distance के साथ प्रोवाइड की जाएगी सस्पेंशन सिस्टम। इस न्यू सस्पेंशन सिस्टम की वजह से इस गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो स्टैंडर्ड के मुकाबले 10 mm और ज़्यादा बढ़ गया है। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आप लोगों का 250 mm होगा, यानी कि 25 सेंटीमीटर होगा। इस गाड़ी की जो सीट हाइट है वो आप लोगों का 890 mm का है। हालाँकि जो स्टैंडर्ड बाइक होगा उसका जो सीट हाइट होगा वो आप लोगों का 875 mm का है। इन सब के साथ साथ गाड़ी में आप लोगों को ओनली एडजस्टेबल स्टीयरिंग डैम्पर मिलेगा एंड साथ ही साथ एक rally inspired two piece seat मिलेगा, जो कि अलाउ करेगा आप लोगों का गाड़ी के जो रियर सेक्शन को रिमूव करने के लिए फॉर एसेसरीज के लिए। इसके साथ साथ गाड़ी में आप लोगों को मैं बता दूँ, तीन मोड्स मिलेंगे। स्विचेबल एबीएस फ़ंक्शन मिलेगा। गाड़ी की जो ब्रेकिंग है वो कम्प्लीटली हैंडल करता है। डुअल ब्रेक्स जो फ्रंट में है 282 mm के डिस्क एंड साथ ही साथ जो रियर की बात करें वो आप लोगों का 245 mm का डिस्क है। ये डिस्क ब्रेक्स हैंडल करते हैं गाड़ी की ब्रेकिंग को। एंड साथ ही साथ इसमें जो आप लोगों का इंजन प्रोवाइड किया जाता है वो आप लोगों का 689 सीसी का इंजन है, जो कि आप लोगों का cross plane twin cylinder engine है। बी एस सिक्स इंजन आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा इंडिया में। ये इंजन स्टैंडर्ड रहता है हर मॉडल में, जो कि आप लोगों को पावर प्रोवाइड करता है 72 हॉर्स पावर का at 9000 R P M and 68 newton metre of torque provide करता है at 6000 R P M. And ये आप लोगों का पैरअप किया गया है एक सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ आप लोगों के लिए। कलर ऑप्शन में भी कोई चेंजेस नहीं किया गया, पहले की तरह आप लोगों को सेम कलर ऑप्शन मिलते हैं हर मॉडल में। इसकी जो प्राइस रखी गई है वो आप लोगों का eleven lakh eighty two thousand होगा, जो आप लोगों का Yamaha ten seven hundred world rate में। एंड जो इसका स्टैंडर्ड मॉडल है उसकी प्राइस होगी nine lakh eighty eight thousand, जो कि आप लोगों का स्टैंडर्ड मॉडल से अगर कंपेयर करें आप लोगों को one lakh ninety four thousand ज़्यादा देना पड़ेगा इसके लिए। ये जो है कम्पीट करेगा K T M eight ninety adventure R के साथ एंड साथ ही साथ B M W F eight fifty G S adventure के साथ, इन दोनों बाइक के साथ। जो आप लोगों का K T M eight ninety adventure R है वो आप लोगों का one hundred three horse power का इंजन है आप लोगों का। एंड साथ ही साथ जो B M W F eight fifty G S adventure है वो आप लोगों का नाइन्टी हॉर्स पावर प्रोवाइड करता है।
तो ये हो गई इस गाड़ी की कंप्लीट डिटेल्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोगों को हमारे वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएगा। एंड साथ ही साथ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। एंड अगर आप लोग इस गाड़ी के बारे में और कुछ पूछना चाहते हैं और कुछ जानना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कमेंट में जाके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों के हर सवालों के जवाब आपको कमेंट में ही दे दूँगा। एंड इसके साथ साथ अगर आप लोग किसी और गाड़ी के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, किसी और गाड़ी का review वगैरह देखना चाहते हैं, तो वो भी आप लोग कमेंट में जाके मुझे बता सकते हैं। मैं उन गाड़ियों का review वीडियो बना के आप लोगों के लिए अपने चैनल में ज़रूर प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को एंड करने का वक्त आ चुका है। तो thank you everyone for watching this video. Goodbye friends and take care.